Hello friends, welcome to target in goal. Friends, इस वीडियो में हम जीव विज्ञान का परिचय देखेंगे, इनिशियली कुछ चीज़ें देखेंगे उसमें, और देखेंगे प्रमुख अध्ययन। यहाँ प्रमुख अध्ययन का मतलब ये है कि जैसे बोलते हैं कि मछली पालन को क्या कहते हैं या फिर वृद्धों के अध्ययन को क्या कहते हैं, तो इस प्रकार की बहुत सारी चीज़ें इसमें हम देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, जो जीव विज्ञान है इसका हम अगर बिल्कुल साधारण सा डेफिनेशन या साधारण सा इसकी बात कहें कि जीव विज्ञान क्या हो सकती है, तो जीवों का विज्ञान, मतलब ऐसा विज्ञान। वैसे विज्ञान क्या है? क्रमबद्ध ज्ञान को विज्ञान कहते हैं। जब सिस्टमेटिक किसी चीज़ का अध्ययन किया जाए तो उसे विज्ञान कहते हैं। और विज्ञान में जीव विज्ञान, जब हम जीवों का सिस्टमेटिक अध्ययन करने लगे तो उसे हम जीव विज्ञान कह देंगे। अब जीवों में देखिए क्या है कि पादप भी होते हैं जीव, और जो अन्य प्रकार के जीव हैं वो भी, जैसे कि मनुष्य हो गया या कोई भी जानवर हो गया, कीड़े मकोड़े हो गए, ये सब जीव हैं, और पादप भी जीव हैं। तो इस प्रकार से फिर दो प्रकार से दो शाखाएं बन गई। तो दो शाखाओं में अगर हम देखें तो एक हो गई जंतु विज्ञान और दूसरी हो गई वनस्पति विज्ञान, क्योंकि वो वनस्पति का अध्ययन करेगी। तो वनस्पति विज्ञान वनस्पति का अध्ययन और जंतु विज्ञान जंतुओं का अध्ययन। सर्वप्रथम अरस्तु था, ये अरस्तु ग्रीक फिलोसफर था। इसने विज्ञान के बारे में कुछ विशेषताएं या विज्ञान को शुरू में इसने डिफाइन किया था, इसलिए अरस्तु को ही विज्ञान का जनक कहते हैं। अरस्तु ने हिस्टोरिक हिस्टोरिया एनिमल करके एक पुस्तक लिखी थी, उसमें उसने कई प्रकार के जीवों का अध्ययन किया था और बताया था कि किस प्रकार से जीवों की प्रक्रियाएं होती हैं, जीव किस प्रकार से उपयोगी हो सकते हैं। उसने उस पुस्तक में हालांकि मेनली ये लिखा था कि मनुष्य के लिए कौन-कौन से जीव उपयोगी होंगे। यहाँ पर देखिए, जो जीवों की समस्त प्रक्रियाएं हैं, इन प्रक्रियाओं को उपापचय प्रक्रिया के अंतर्गत रखा गया है या उपापचय प्रक्रिया कहते हैं इनको। तो जीवों की जो भी कोशिकाएं हैं उनमें जो भी रासायनिक प्रक्रम चलते हैं उन्हें ही हम उपापचय कहते हैं। इसको थोड़ा सा इतना समझते हैं। इसके बाद जैसे मैंने बताया कि ये अरस्तु था जो, ये जीव विज्ञान का जनक था। इसके बाद में जीव विज्ञान का जनक भी अरस्तु को कहा गया, क्योंकि जीवों का अध्ययन इसने सबसे पहले शुरू किया था। और इसके साथ साथ में जंतु विज्ञान का जनक भी अरस्तु को ही कहा जाता है। मतलब ये है कि देखिए, अगर विज्ञान का जनक पूछा जाए तो अरस्तु है, जीव विज्ञान का जनक पूछा जाए तो अरस्तु है, और जंतु विज्ञान का अगर जनक पूछा जाए तब भी अरस्तु है।
वनस्पति विज्ञान जो कि जीव विज्ञान की एक शाखा है, इसके जो फाउंडर हैं या इसके जो जनक हैं वो है थियोफ्रेस्टस। तो थियोफ्रेस्टस वनस्पति विज्ञान का जनक है। जीवों की सबसे छोटी इकाई देखिए कोशिका है, क्योंकि कोई भी जीव कोशिकाओं से मिलकर बना होता है। शुरुआती जब जीवों का उद्भव हुआ तब भी एक कोशिकीय जीव ही पैदा हुए थे। एक कोशिकीय में भी वो यूकैरियोटिक नहीं थे, प्रोकैरियोटिक थे। जब आगे वाले लेक्चर में हम कोशिका पढ़ाएंगे तो उसमें दो तरह कोशिकाएं पढ़ाएंगे, यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक। तो प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं टाइप की जो जीव थे वो पैदा हुए थे, फिर यूकैरियोटिक बने, फिर उसमें से आ, मतलब कई सारी कोशिकाओं के मिलके जीव बनने लगे। और देखिए जो वर्गिकी है, वर्गिकी का मतलब ये है कि जैसे जो जीव हैं तो जीवों को किस तरह से हम वर्गों में बांटें अध्ययन के लिए। तो जीवों को वर्गों में किस वर्ग किस तरह से बांटें, इसको हम कहते हैं वर्गिकी। तो वर्गिकी की सबसे जो छोटी इकाई होती है वो होती है जाति। आगे अभी थोड़ा सा इसके बारे में और भी डिस्कस करेंगे हम। आपको सिर्फ अभी इतना जानना है कि वर्गिकी की सबसे छोटी इकाई क्या होती है, जाति होती है। ठीक, इतना हमें समझना है अभी। और देखिए द्रव या पदार्थ की छोटी इकाई परमाणु है, वो तो आप जानते ही हैं। तो अगर जीवों की बात करें तो वहां पर वर्गिकी में जाति इकाई है वर्गिकी में, और अगर उस तरह जीवों की बात की जाए तो उनकी सबसे छोटी इकाई कोशिका है, क्योंकि कोशिकाओं से मिलकर बना है। अगर हम किसी द्रव्य में बात करें तो वहां पर जो छोटी इकाई होती है वो परमाणु होती है। तंत्रिका तंत्र की सबसे छोटी इकाई क्या न्यूरॉन होती है। तंत्रिका तंत्र क्या है? हमारे शरीर में जो भी सेंसेशन होते हैं, सेंसेशन का अर्थ ये है जैसे एक जगह कुछ हमें चुभता है तो चुभने के बाद हमें पता चलता है कि कैसे चुभ, मतलब कहाँ पे चुभ रहा है, कहाँ पे क्या प्रक्रिया हो रही है। तो ये हमें तंत्रिका तंत्र के माध्यम से पता चलती है। तंत्रिका तंत्र हम कह सकते हैं ये पूरा हमारे शरीर में फैला हुआ ऐसा नेटवर्क है, ऐसा जाल है जो किसी भी जगह पर हुए किसी भी प्रतिक्रिया का दिमाग में सीधे सीधे उसका एक्शन पहुंचाता है। मतलब कि जैसे मान लीजिए कि पैर में सुई चुभी तो दिमाग को पता चला कि सुई पैर में चुभी है, तो उसको पता कैसे चला? वो पता चला तंत्रिका तंत्र के जाल से। यहाँ से मतलब शरीर के प्रत्येक अंग से तंत्रिका तंत्र जुड़ी होती है मस्तिष्क से, और ये जो तंत्रिका तंत्र होती है इसके हम छोटी इकाई को क्या बोलते हैं? न्यूरॉन्स बोलते हैं। मनुष्य के मस्तिष्क में बहुत सारे न्यूरॉन्स होते हैं जो हमारी बुद्धि का, हमारी समझ का और हमारी जो भी इंटेलिजेंस है उसका ये प्रतिनिधित्व करते हैं।
और वृक्क की छो, सबसे छोटी इकाई नेफ्रॉन होती है। देखिए जो वृक्क होता है, गुर्दा होता है, जो हमारे रक्त को साफ करता है, तो इसकी जो छोटी इकाई है इसको नेफ्रॉन बोलते हैं। नेफ्रॉन एक्चुअली क्या है कि वहाँ भी एक प्रकार का ऐसा छोटी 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 नलिकाएं होती हैं, उन नलिकाओं और वो ऐसा जालीनुमा एक यंत्र बन जाता है उधर कि वो खून को साफ करने का काम करता है। उससे जो भी यूरिया है वो अलग हो जाएगी, पानी वो अलग हो जाएगा, और जो महत्वपूर्ण सीरम्स हैं या फिर ब्लड है उसको अलग करता है। तो ये जो वृक्क है हमारा, गुर्दा है, ये ब्लड को छानने का काम करता है, तो इसकी सबसे छोटी इकाई नेफ्रॉन होती है। देखिए जीव विज्ञान जो शब्द है तो लैमार्क एवं टेविरेनस ने 1802 में जीव विज्ञान शब्द का नाम दिया था। मतलब कि जब अरस्तु ने खोज की थी इसकी उस समय शुरुआत में, चूंकि अरस्तु का जो कार्यकाल था वो था ईसा पूर्व तीन सौ चार सौ ईसा पूर्व था वो, तो उस समय इसको हम जीव विज्ञान का नाम नहीं दे रहे थे, क्योंकि उस समय सारी चीजें एज ए फिलोसफी काम किया करती थी। और कोशिका के देखिए अध्ययन को क्या बोलते हैं, साइटोलॉजी बोलते हैं। जब हम कोशिका का अध्ययन करते हैं तो उसको कहते हैं साइटोलॉजी। शैवालों के अध्ययन को एल्गोलॉजी कहते हैं। और देखिए जो संश्लेषण, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया है वो सबसे ज़्यादा, अगर हम ये बात करें कि सबसे ज़्यादा पृथ्वी में जो ऑक्सीजन जनरेट होती है तो वो कहाँ होती है, महासागरों में जनरेट होती है। क्यों? क्योंकि महासागरों में बहुत सारा शैवाल पाया जाता है और वो शैवाल क्या करता है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करता है और उससे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया से हमें ग्लूकोज मिलता है और ऑक्सीजन मिलती है। तो ये जो ऑक्सीजन की मात्रा पृथ्वी में सर्वाधिक है या जो भी है इक्कीस परसेंट ऑक्सीजन, तो उसकी सबसे जो महत्वपूर्ण भूमिका है वो कौन निभाते हैं, सागर निभाते हैं। देखिए अगर कवक का अध्ययन है तो कवक के अंदर अध्ययन को हम बोलते हैं माइकोलॉजी कहते हैं, और इसके जनक है जो इसके अध्ययन के उसको पी ए मिचली है। वर्ग की देखिए टेक्सोनॉमी की हम वहां पे थोड़ा सा बात किए थे, तो टेक्सोनॉमी में क्या है कि वर्ग की मतलब जीवों के अध्ययन का किस प्रकार से हम विभक्तिकरण कर दें, मतलब जीवों के अध्ययन के लिए किस प्रकार से उनको अलग-अलग वर्गों में बांट दें और इसको बांटने के बाद हम अध्ययन करें। तो एक वैज्ञानिक था कोरोलस लीनियस, इसने क्या किया कि ये जो कोरोलस लीनियस था इसने एक द्विनाम पद्धति दी थी। द्विनाम पद्धति का मतलब ये है कि अगर कोई भी जाति का जीव है, मतलब कोई भी जीव है, तो उसमें दो चीजें हम डिनोट करेंगे, क्या, वंश और जाति। जैसे अगर हम मनुष्य की बात करें तो मनुष्य का जो वैज्ञानिक नाम है उसे कहते हैं होमो सेपियंस। तो यहाँ पर दो शब्द हैं, होमो और सेपियंस। तो होमो यहाँ पे वंश है और सेपियंस इसकी जाति है।
तो द्विनाम पद्धति के अंतर्गत ये जो लीनियस था, इसने वंश और जाति दोनों को अलग अलग करके डिफाइन कर दिया, जैसे होमो और सेपियंस। अब देखिए, यहाँ पर हमने कुछ अध्ययन रखे हैं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये प्रत्येक एग्ज़ाम में पूछे ही पूछे जाते हैं। तो इसको आप याद कर लीजिए किसी भी तरह से, अगर एक बार में नहीं याद है, होंगे तो इसको आप बार बार याद कर सकते हैं, या फिर इसको ये तो नोट डाउन कर लीजिए तो बेहतर होगा, या फिर स्क्रीनशॉट भी इसका आप ले सकते हैं। तो हम यहाँ पर देखिए प्रत्येक अध्ययन को समझेंगे और उसको याद करने की कोशिश करेंगे बार बार ठीक है? तो यहाँ पर देखिए, अगर हम पक्षियों का अध्ययन करें तो पक्षियों के अध्ययन को हम क्या बोलते हैं? अर्निथोलॉजी बोलते हैं। पर्यावरण का अध्ययन क्या कहलाता है? ecology कहलाता है। पक्षियों का अध्ययन अर्निथोलॉजी, पर्यावरण का अध्ययन ecology. जीवाश्म, इसको क्या बोलते हैं? पीलियोलॉजी। मतलब अगर जीवाश्म का अध्ययन किया जाए तो उसे पेलियोलॉजी कहते हैं। फूलों के अध्ययन को क्या बोलते हैं? फूलों के अध्ययन के बोलते हैं एंथोलॉजी बोलते हैं। अगर घास का अध्ययन किया जाए तो घास के अध्ययन को क्या कहेंगे? ग्रेस्टोलॉजी। देखिए, ग्रास मतलब घास और ग्रास्टोलॉजी मतलब घास का अध्ययन। कीटों का अध्ययन एंटोमोलॉजी कहलाता है। वायरस को क्या बोलते हैं? वायरोलॉजी। अगर वायरस का अध्ययन किया जाए तो वायरोलॉजी बोलेंगे। तो इस प्रकार से देखिए, फूलों का अध्ययन एंथोलॉजी, घास का अध्ययन एग्रोस्टोलॉजी, कीटों का अध्ययन एंटोमोलॉजी, वायरस का अध्ययन वायरोलॉजी कहलाता है। अगला देखिए, और भी देखिए इसमें अध्ययन देख लेते हैं। देखिए, जो मधुमक्खी पालन है, इस मधुमक्खी पालन को क्या बोलते हैं? apiculture बोलते हैं। देखिए, पुष्प एवं फल वाले पौधों का अध्ययन अगर किया जाए तो उसको बोलते हैं horticulture. मतलब पुष्प और फल वाले पौधों का अध्ययन, उसको कहेंगे क्या? horticulture. रेशम कीट पालन को क्या बोलते हैं? सेरीकल्चर बोलते हैं। फूलों की खेती का अध्ययन अगर किया जाए तो फूल, देखिए, फूल, इसको याद कर सकते हैं आप, फूल मतलब फ्लावर मतलब floriculture. इसी प्रकार से देखिए सिल्क वाला है है ना, तो सिल्क वाला सेरीकल्चर। इसके बाद मछली का अध्ययन, मछली का अध्ययन क्या कहलाता है? pisiculture. pisiculture देखिए इसको ये मछली का अध्ययन pisiculture कहलाता है। इसके बाद देखिए अंगूर, अंगूर का अध्ययन क्या कहलाता है? विटीकल्चर कहलाता है। और वृद्धों का अध्ययन कहलाता है जेरोंटोलॉजी। देखिए जेरोंटोलॉजी को आप ऐसे याद कर सकते हैं, वृद्धों का मतलब है कि जेरोंटो मतलब जर्जर हो जाना, जर्जर का शरीर जर्जर कब होगा? आदमी जब बुढ़ा हो जाएगा। तो इस प्रकार से वृद्धों का अध्ययन जेरोंटोलॉजी। अच्छा, फूलों के ये जो अंगूर का अध्ययन है ना, देखिए ये विटीकल्चर, अंगूर का उत्पादन सबसे ज्यादा जो यूरोप में होता है, इटली में होता है, तो वहाँ क्या करते हैं इसको, इसको अधिकांशतः वो शराब के रूप में प्रयोग, तो विटी मतलब विटी, विटी का मतलब वोडका है ना, तो आप इसको ऐसे याद कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए जो मछली पालन है, इसको याद करने के लिए ये pisiculture है, कबीर का एक दोहा है कि पानी बिच मीन पियासी, मुहि सुन सुन आवे हासी। मतलब ऐसे कि पानी बिन मीन पियासी, पियासी मतलब पिसी, है ना। तो पानी बिन मीन पियासी, तो पानी बिच मीन पियासी मतलब पियासी मतलब pisiculture और मछली। तो इस प्रकार से इसको थोड़ा, तो आप अपने हिसाब से कुछ भी इसको सोच के या कैसे भी दिमाग में थोड़ा सा रख सकते हैं, ताकि इसका हम जब भी आगे एग्जाम में आए तो वहाँ पे हम इसका प्रयोग कर लें। अच्छा, अब देखिए इसी से संबंधित हम मैंने थोड़े से यहाँ पे क्वेश्चन भी रखे हैं। तो आ, पहला क्वेश्चन है यहाँ पे कि कोशिका का अध्ययन कहलाता है। कोशिका का अध्ययन क्या कहलाता है? साइकोलॉजी, साइटोलॉजी, एंथोलॉजी या न्यूरोलॉजी। आप इसको कमेंट में भी लिख सकते हैं और इसको कहते हैं क्या? साइटोलॉजी। मैंने इसके पहले बताया था आपको। दूसरा है देखिए, रेशम कीट पालन को क्या कहते हैं? रेशम कीट पालन को हमारे पास आंसर है pisiculture, विटीकल्चर, सेरीकल्चर, apiculture. तो इसको क्या बोलते हैं? रेशम कीट पालन को बोलते हैं सेरीकल्चर। अगला एक क्वेश्चन और है, कीटों का अध्ययन क्या कहलाता है? ecology, न्यूरोलॉजी, एग्रोस्टोलॉजी, एंटोमोलॉजी। तो यहाँ पर देखिए ecology क्या था? पर्यावरण से संबंधित था। न्यूरोलॉजी किससे संबंधित? अब यहाँ पे देखिए न्यूरोलॉजी को थोड़ा समझ लीजिए। ये जो न्यूरॉन्स होते हैं, जो मैंने अभी वहां पे बताया था कि तंत्रिका तंत्र का जो एक सूक्ष्म भाग है न्यूरोलॉजी, न्यूरॉन, तो ये न्यूरॉन क्या करता है? मस्तिष्क या न्यू मतलब जो तंत्रिका है उससे संबंधित अध्ययन करता है। और एंटोमोलॉजी किससे अध्ययन है? कीटों का अध्ययन है। तो इस प्रकार से फ्रेंड्स ये मैंने थोड़े से क्वेश्चन रखे थे। तो ये वीडियो देखिए फ्रेंड्स और अपने दोस्तों को भी शेयर करिए, और यदि चैनल में आप नए हैं तो इसको सब्सक्राइब भी कर लीजिए और वीडियो को लाइक भी कर दिया करिए। Thank you for watching.